हेलो एवरीवन, कैसे हो सब? Welcome all to my channel. तो चलिए बात करते हैं आज के वीडियो में joint stock company की merits एंड Limitations की। लेकिन लेकिन प्रीवियस वीडियो में हम लोग ऑलरेडी बात कर चुके हैं इसके features एंड मीनिंग की। तो आज की वीडियो देखने से पहले प्रीवियस वीडियो जरूर देखें ताकि आपको ये टॉपिक अच्छे से क्लियर हो जाए। तो बात करते हैं सबसे पहले merits की। तो इसके एक मेरिट क्या है कि यहाँ पे जो शेयर होल्डर्स हैं उनकी लाइबिलिटी क्या है, लिमिटेड है। फॉर एग्जाम्पल ये एक पर्सन है, इसने एक पब्लिक कंपनी के शेयर्स खरीदे पच्चीस हजार के, कितने के, ट्वेंटी फाइव थाउजेंड के इसने शेयर्स खरीदे। लेकिन ये जो कंपनी है इसके सर चढ़ गया पाँच करोड़ का कर्जा। तो क्या अब ये जो कंपनी है ये फाइव करोड़ की डेब्ट की जो रिकवरी करनी है इस पर्सन से पच्चीस हजार के बियॉन्ड एक रुपया भी ज्यादा ले सकती है? बिल्कुल भी नहीं। क्या ये कंपनी जो है इस पर्सन को बोल सकती है कि इसके रिकवरी के लिए आप अपने पर्सनल एसेट्स भी बेचिए? The answer is no. Why? क्योंकि इस पर्सन की लाइबिलिटी क्या है, लिमिटेड लाइबिलिटी है। यही तो डिफरेंस है लिमिटेड एंड अनलिमिटेड लाइबिलिटी का, कि लिमिटेड लाइबिलिटी में आपके पर्सनल एसेट्स क्या रहते हैं, सेव रहते हैं। यहाँ पे इसने पच्चीस हजार के क्योंकि शेयर्स बाय करे थे तो इसकी लाइबिलिटी कितनी बनती है, सिर्फ पच्चीस हजार तक की ही बनती है। नेक्स्ट है ट्रांसफर ऑफ इंटरेस्ट। अब ये एक पर्सन है, इसने एक कंपनी के क्या खरीदे थे, शेयर्स खरीदे थे, लेकिन इसको पैसों की जरूरत पड़ गई, कहता क्या करूं क्या करूं। तो इसने इस पर्सन से पूछा क्या तुम शेयर्स खरीदोगे? वो बोला हाँ मैं खरीदूंगा। तो इसने क्या करा, अपने शेयर्स इसको बेच डाले। क्या यहाँ पर इसने मेरी परमिशन ली उसको शेयर्स बेचने से पहले, या आप में से किसी की परमिशन ली? बिल्कुल भी नहीं। उसको कैश की जरूरत थी, उसने सोल्ड कर दी अपने शेयर्स। तो joint stock company में आप क्या अपना इंटरेस्ट इजीली ट्रांसफर कर सकते हो। जब वो शेयर्स इसके पास थे, इसने खरीदे थे, तब इंटरेस्ट इसके हाथों में था। जब इसने इसको बेच दिए तो अब इंटरेस्ट किसके पास है, इस पर्सन के पास है। क्लियर? नेक्स्ट है परपेचुअल एग्जिस्टेंस। ये है एक सोल ट्रेडर, इसके क्या थे, एक किराना की शॉप। ये हो गया बैंकरप्ट, अब शॉप बंद करनी पड़ी। जब शॉप का ऑनर ही बैंकरप्ट हो गया तो बिजनेस ठप हो गया, क्योंकि यहाँ पे तो एक सिंगल ट्रेडर होता है। इस केस में अब ये कंपनी जो है ये हंस रही है, वो खुश है कंपनी, कहती लो मुझे ऐसी चिंता नहीं है, क्योंकि मेरी कंपनी में अगर कोई मेंबर बैंकरप्ट होता है या कोई किसी की डेथ होती है या कोई रिटायर होता है, मुझे कोई टेंशन नहीं है भाई, मैं तो लंबी उम्र जीती हूँ, मेरी तो लॉन्ग लाइफ है। तो जो कंपनी है इसका एक ये प्लस पॉइंट है कि कम, कोई भी मेंबर चाहे रिटायर हो, डेथ हो या बैंकरप्ट हो या थोड़ा दिमाग से सनकी हो, ये कंपनी बंद नहीं होती है, ये चलती ही रहती है, क्योंकि एक पर्सन अगर रिटायर होगा तो किसी और का एडमिशन हो जाएगा। ठीक है।
नेक्स्ट है स्कोप फॉर एक्सपेंशन। इस एग्जाम्पल को अगर देखें, ये है सोल ट्रेडर, एक अकेला बंदा है, कितना का अपना कैपिटल इन्वेस्ट कर लेगा या फिर कितना की लोन ले लेगा। फाइनेंशियल रिसोर्सेज इसके पास लिमिटेड है, रिसोर्सेज लिमिटेड है तो एक्सपेंड करने के चांसेस भी तो कम होंगे ना। लेकिन कंपनी इस केस में भी खुश है, कहती मेरे पास तो लाखों इन्वेस्टर्स हैं, जब मेरे पास फाइनेंशियल रिसोर्सेज ज़्यादा है तो एक्सपेंड करने के जो स्कोप है वो भी क्या है, ज़्यादा है। नेक्स्ट है प्रोफेशनल मैनेजमेंट। अब एक कंपनी में कई तरह के डिपार्टमेंट्स होते हैं, HR, marketing, finance, production and so on. तो एक कंपनी जो करोड़ों कमा रही है, इतना जो है, क्या वो ऐसे ही सौ दो सौ वाला कोई हल्का फुल्का पर्सन को हायर करेगी? एकदम एक्सपर्ट पर्सन रखेगी ना। तो यहाँ की जो मैनेजमेंट होती है एकदम एक्सपर्ट लोग होते हैं यहाँ पे, क्योंकि अगर वो हाई सैलरीज दे रही है तो पर्सन भी तो वो एक्सपर्ट एक स्पेशलाइज्ड ही रखेगी ना। तो ये थी इसकी merits joint stock company की। लेकिन फ़ायदे हैं तो नुकसान भी हैं। तो अब पढ़ते हैं कि इसकी लिमिटेशंस कौन सी है। सबसे पहले है कॉम्प्लेक्सिटी इन फॉर्मेशन। अब ये जो भाई साहब है ना, देखिए कितना खुश है, कहता मैं सोल ट्रेड का काम नहीं करूंगा, मैं तो बड़ी कंपनी खोलूंगा। कि सोचने से काम हो जाता है? नहीं। फिर इस भाई साहब ने पूछा किसी से, भाई मुझे बताना ये कंपनी कैसे खोलेंगे? तो किसी ने बताया लीगल रिक्वायरमेंट्स होती हैं कुछ जो आपको फॉलो करनी पड़ेगी। आपको डॉक्यूमेंट्स जैसे कि आर्टिकल ऑफ एसोसिएशन हो गया, मेमोरेंडम ऑफ एसोसिएशन हो गए, ऐसे आपको डॉक्यूमेंट्स प्रिपेयर करने पड़ेंगे। आपको रजिस्ट्रार ऑफ कंपनी के पास रजिस्ट्रेशन करवानी होगी, और फिर ये सब चीज़ों में बहुत टाइम भी लगता है, एफर्ट्स भी लगते हैं, और ये सब एक्सपेंसिव भी है। तो ये भाई साहब देखो उदास होके बैठ गया है, कहता कंपनी खोलना इतना कॉम्प्लेक्स काम है। वो सामने वाला पर्सन कहता है जी हाँ, कहता रा रे रा रा, मैं नहीं कंपनी खोलूंगा। तो ये क्या है, कॉम्प्लेक्सिटी इन फॉर्मेशन, की कंपनी को स्टार्ट करना इतना आसान नहीं है भाई। नेक्स्ट है इम्पर्सनल वर्क एनवायरनमेंट। हमने प्रीवियस वीडियो में क्या देखा था कि यहाँ पर ऑनर कौन होते हैं, शेयर होल्डर्स, जो पैसा लगाते हैं, लेकिन मैनेजमेंट कौन करते हैं, बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स। तो पैसा कोई लगा रहा है, मैनेज कोई कर रहा है, ठीक है। अब ये जो बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स हैं, इनको पता है हमने पैसा लगाया है, इन्होंने लगाया है शेयर होल्डर्स ने। अब ये कहते हैं, अब एक पर्सन को पता है मैंने खुद का पैसा तो लगाया नहीं है, कंपनी कैसे भी चल रही है, हमें तो हमारी फिक्स सैलरीज भाई मिलनी ही है। तो एक बंदे को जब पता है मेरा खुद का पैसा नहीं लगा, तो क्या वो इतने अच्छे से इतने एफर्ट के साथ काम कर सकता है एज कंपेयर टू वो पर्सन जिसको पता है कि इसमें मेरा अपना खुद का पैसा लगा है। तो इसलिए यहाँ पर क्या है, इम्पर्सनल वर्क एनवायरनमेंट रहता है।
नेक्स्ट है न्यूमरस रेगुलेशंस, ये तो मैंने आपको बता ही दिया, यहाँ पे बहुत सारी रेगुलेशंस है, आपको कंपनी एक्ट की रेगुलेशंस माननी पड़ती हैं, ये वो, तो यहाँ पे रेगुलेशंस भाई बहुत है। नेक्स्ट है डिले इन डिसीजन मेकिंग। अब सोल ट्रेड में क्या था, एक सिंगल ऑनर था, उस उसने उसको किसी से कुछ डिस्कस नहीं करना होता था, जो उसको ठीक लगता था वो आइडिया अपना इम्प्लीमेंट करता था, डिसीजन बड़े क्विकली लिया जाता था। लेकिन यहाँ पर ऐसा नहीं है, यहाँ पर डिसीजंस लेने में डिले होता है। देखो यहाँ पे क्या होता है, जैसे एनुअल जनरल मीटिंग हुई, ठीक है, हर साल होती है, बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स, फिर उसमें शेयर होल्डर्स में आएंगे, और शेयर होल्डर्स को भी पहले इक्कीस दिन पहले नोटिस देना पड़ता है कि जी एनुअल जनरल मीटिंग होगी, फिर जाके कहीं मीटिंग होती है, फिर जाके डिसीजंस लिए जाते हैं, मतलब बहुत डिले होता है यहाँ पर। नेक्स्ट है ऑलिगार्किक मैनेजमेंट। इसका मतलब है जो ऑनर्स हैं, मुझे बताओ, मान लो रिलायंस है या टाटा मोटर्स कंपनी है, उसके जो शेयर होल्डर्स हैं क्या वो किसी एक पर्टिकुलर स्टेट में ही है? ऑल ओवर द कंट्री, सभी पूरी की पूरी कंट्री में उसके शेयर होल्डर्स हैं। तो अब पूरी कंट्री में शेयर होल्डर्स हैं, क्या वो लाखों शेयर होल्डर्स के लिए पॉसिबल है क्या? मतलब इतने शेयर होल्डर्स के लिए पॉसिबल है एनुअल जनरल मीटिंग में सभी के सभी घुस जाएंगे? नहीं, बहुत स्मॉल परसेंटेज के कुछ के शेयर होल्डर्स आ पाएंगे। अब सारे शेयर होल्डर्स तो कंपनी की रनिंग के ऊपर भी ध्यान नहीं दे सकते। अगर प्रैक्टिकली देखा जाए तो बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स ही तो अब कंपनीज को चला रहे हैं, वो क्या कर रहे हैं, अपने मजे कर रहे हैं, सारे डिसीजंस अपने हिसाब से ले रहे हैं। अब जब डिसीजंस ये ले रहे हैं तो ये पहले खुद का फ़ायदा सोचेंगे या फिर शेयर होल्डर्स का? नो डाउट खुद का। तो ये अपने हिसाब से कंपनी चला रहे हैं। अब इस केस में क्या है कि सपोज करो अब ज़्यादा से ज़्यादा शेयर होल्डर क्या कर लेगा, अगर शेयर होल्डर डिससेटिस्फाई हो रहा है तो वो क्या करेगा, उस कंपनी के शेयर्स बेच देगा, कंपनी छोड़ो, ऐसा ही होगा। नेक्स्ट है कॉन्फ्लिक्ट इन इंटरेस्ट। एक कंपनी में बहुत सारे स्टेक होल्डर्स होते हैं, मैं क्या बोल रही हूँ, stake holders, not share holders, stake holders. Stake holders में सभी आ जाते हैं, हमारे एम्प्लॉयज, कंज्यूमर्स, सप्लायर्स, ठीक है, सब आते हैं। तो एक कंपनी में डिफरेंट डिफरेंट स्टेक होल्डर्स हैं। कंज्यूमर क्या चाहेगा कि मुझे बढ़िया प्रोडक्ट रीजनेबल रेट पे मिले, वो अपने इंटरेस्ट के बारे में सोच रहा है। सप्लायर क्या कहेगा, मुझे मेरे पेमेंट टाइम पर दे दो भाई। शेयर होल्डर बोलेंगे हमें डिविडेंड चाहिए, एम्प्लॉयज़ बोलेंगे हमें सैलरी दे दो हमारे टाइम से अच्छे से। तो सबके सब अपना ही सोच रहे हैं, सबको अपनी पड़ी है, तो कॉन्फ्लिक्ट्स तो होंगे ना। तो ये थे आज का हमारा topic merits and limitations of joint stock company. तो I hope आपको चैप्टर नंबर टू अच्छे से समझ में आ गया होगा। विद दिस हमारा चैप्टर नंबर टू कंप्लीट होता है। हाँ, इसका एक छोटा सा टॉपिक रहता है public company and private company का डिफरेंस।
वो हम अपकमिंग वीडियो में देख लेंगे, ठीक है। इसके अलावा जो हमारा ये मेन जो बड़े-बड़े टॉपिक्स थे वो सारे कंप्लीट हो गए हैं चैप्टर नंबर टू के। अब हम स्टार्ट करेंगे चैप्टर नंबर थ्री। लेकिन अगर आपको इस वीडियो में कोई डाउट हो तो आप कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। वीडियो को लाइक करें, अपने फ्रेंड्स के साथ भी शेयर करें एंड वीडियोस और देखते रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you.